Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं Commercial Law. Commercial Law का चैप्टर Agency चल रहा है, तो जिसमें आज का हमारा टॉपिक है Creation Of Agency. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, Creation Of Agency शुरू करने से पहले एक बार Agency होती क्या है। Agency जो है दो पार्टीज के बीच का एग्रीमेंट है, जिसमें एक पार्टी दूसरी पार्टी को अथोराइज करती है कि वो पार्टी इसके बिहाफ पे काम कर सकती है। तो जो पार्टी अथोराइज करती है उसे हम प्रिंसिपल कहते हैं, जिसको अथॉरिटी दी जाती है उसे एजेंट कहा जाता है। तो agent on behalf of principal काम करता है और जो भी वो काम करता है उसके लिए प्रिंसिपल लाइबल होता है। तो इन दोनों के बीच जो रिलेशन है उसे Agency का रिलेशन कहा जाता है। अब Agency क्रिएट कैसे होती है? तो first agency by express agreement. दो पार्टीज के बीच में जो Agency है वो एग्रीमेंट से भी क्रिएट हो सकती है। कौन सा एग्रीमेंट? एक्सप्रेस। एक्सप्रेस का मतलब है ओरल या रिटन जो है एग्रीमेंट से Agency क्रिएट हो सकती है। ठीक है, तो इसकी कोई पर्टिकुलर फॉर्म तो है नहीं कि हमने Agency क्रिएट कैसे करनी है। ठीक है, इसकी कोई पर्टिकुलर फॉर्म नहीं है। ठीक है, जब भी कोई पर्सन अपने दूसरे पर्सन को ऑथराइज करता और to do any act on behalf of him, तो उसे Agency कहा जाता है। ठीक है, अगर कोई एक पर्सन अपनी पावर ऑफ अटॉर्नी किसी को दे रहा है तो वो भी एक तरह की Agency ही है। किसी को पावर ऑफ अटॉर्नी देना वो भी Agency है। और कौन सी Agency है? एक्सप्रेस Agency है। सेकंड है agency by implication. Agency by implication का मतलब है कि हम लोग बोल के या लिख के किसी को एजेंट अपॉइंट नहीं करते हैं। वो जो अपॉइंट किया जाता है due to nature of business, कि बिजनेस की नेचर इस तरह से है कि वो पर्सन किसी के बिहाफ पे काम करना शुरू कर देता है, या कई बार सरकमस्टांसेस ऐसे आ जाते हैं कि किसी को एजेंट हम अपॉइंट नहीं करते बट वो एज अ एजेंट काम करता है, या प्रिंसिपल का कंडक्ट इस तरह से होता है कि जो दूसरा पर्सन काम कर रहा है वो एक एजेंट का काम करता है। पॉइंट क्लियर है? या कोर्स ऑफ डीलिंग्स इस तरह से है। तो कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे बोल के या लिख के कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, बट बिहेवियर से, नेचर ऑफ बिजनेस की वजह से, सरकमस्टांसेस की वजह से या प्रिंसिपल के कंडक्ट की वजह से Agency क्रिएट होती है, उसे हम कहते हैं Agency बाय इम्प्लीकेशन।
हाँ जी, इशाक वर्सेस मदन लाल का केस है। इसमें एक होलसेलर है। होलसेलर क्या है, वो पोटैटोज का बिजनेस करता है, ठीक है। अब उसने क्या पोटैटो सेल किए, कहाँ पे सेल किए, खांडवा में, जगह का नाम है, कहाँ पे, मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब जिसको उसने सेल किए, जो भी उसका मतलब प्रपोज्ड बायर था, उसने डिलीवरी लेने से मना कर दिया, ठीक है। अब फिर क्या हुआ, ये जो होलसेलर है इसने अपना मुनीम भेजा है, ठीक है, कहाँ पे भेजा है, वहीं खांडवा में भेजा है। और मुनीम से कहा कि जितने भी पोटैटोज आपने सेल करने हैं, जिस रेट पे आपको ठीक लगे सेल कर सकते हो। अब ये गया मुनीम खांडवा में, वहाँ पे कोई और पर्सन, जिससे पहले किया था उससे नहीं, कोई अदर पर्सन, ठीक है, उससे मतलब कि पोटैटोज लेने के लिए वो तैयार हो गया, ख़रीदने के लिए तैयार हो गया। उसने मतलब बाकियों से ज़्यादा प्राइस ऑफर किया, पर जितना भी उसने प्राइस ऑफर किया, जो पहला प्राइस था ना, जो पहले डीलिंग हुई थी, उससे सेवन हंड्रेड रुपीज़ वो लेस था, मतलब कम था, ठीक है। अब मुनीम को कहा था उसने कि तू जितने रेट पे चाहे सेल कर दे, तो मुनीम ने वो पोटैटो सेल कर दिए और जितने उसकी पेमेंट थी, पेमेंट लेके उसने होलसेलर को दे दी। अब होलसेलर ने एक बार तो मनी एक्सेप्ट कर ली, बाद में उसने इस पर्सन को जिससे मतलब कि पेमेंट ली है उसको स्यू कर दिया। किस लिए स्यू कर दिया, फोर रुपीज़ सेवन हंड्रेड भी आपने सेवन हंड्रेड रुपीज़ कम दिए, ठीक है। तो कोर्ट ने ये डिसीज़न लिया कि जब आपने मुनीम को ऑथराइज कर दिया कम रेट पे सेल करने के लिए, तो जो भी उसने सेल की है, चाहे कम रेट पे की है, वो सेल वैलिड होगी। पॉइंट क्लियर है? तो यहाँ पे जो अथॉरिटी है लिख के नहीं दी गई, बट ऑब्वियस है कि जब उसने कहा एट एनी प्राइस ही चूज़, तो इसका मतलब है किसी भी रेट पे गुड्स को सेल कर सकता है। अब जो इम्प्लाइड Agency है उसके आगे तीन पार्ट्स हैं। जो इम्प्लाइड Agency होती है वो किस तरह से हो सकती है, Agency बाय एस्टोपल, ठीक है, एक है Agency बाय एस्टोपल, दूसरा Agency बाय होल्डिंग आउट, ठीक है जी, थर्ड आ गया अपना Agency बाय नेसेसिटी, ठीक है। हाँ जी, सबसे पहले हम करते हैं बाय एस्टोपल। बाय एस्टोपल में आ गया कि जब कोई एक पर्सन, यहाँ पे मैं प्रिंसिपल की बात कर रही हूँ, जब कोई एक पर्सन थर्ड पार्टी के सामने ये शो कर रहा है कि ए, ए यानी एजेंट, ये मेरा एजेंट है, ठीक है, प्रिंसिपल थर्ड पार्टी के सामने ये शो कर रहा है कि ये मेरा एजेंट है, ठीक है, तो बाद में वो इसको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकता। अब इस थर्ड पार्टी ने ये सोच के कि ए इसका एजेंट है, थर्ड पार्टी ने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, कर लिया तो बाद में पी मना नहीं कर सकता। P is stopped from denying, उसे मना करने से रोका गया है कि ये मेरा एजेंट नहीं है। Point clear? ओके जी। जब कोई एक पर्सन किसी थर्ड पार्टी के सामने ये शो करता है कि ये मेरा एजेंट है और ये सोच के थर्ड पार्टी उसके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो बाद में पी जो है मना नहीं कर सकता कि नहीं जी ए तो मेरा एजेंट नहीं है, या ए किसी थर्ड पार्टी को ये नहीं कह सकता नहीं जी मैं उसका एजेंट नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि जब उसके पास टाइम था कि वो मना कर सकता था, उसने नहीं किया, तो it means कि उसको एजेंट बनना पड़ेगा। It is implied agency. हाँ जी, Agency बाय होल्डिंग आउट। जब कोई एक पर्सन, ठीक है, हम लोग पी प्रिंसिपल की बात कर रहे हैं, किसी दूसरे के साथ लंबे समय तक इस तरह से डीलिंग करता है कि थर्ड पार्टी को ये लगता है कि ये उसका एजेंट ही है, ठीक है ना, डीलिंग जो है लॉन्ग पीरियड के लिए चलती है, तो थर्ड पार्टी को ये लगता है कि वो उसका एजेंट है, ये सोच के थर्ड पार्टी कोई कॉन्ट्रैक्ट करती है तो वो वैलिड माना जाएगा। ठीक है, हुआ क्या, केस है हमारे पास हाजर्ड्स वर्की वर्सेस ट्रेडवेल का। ए डीलर इन आयरन, वो अपने सर्वेंट को भेजता है, किस लिए, कि क्रेडिट पे आयरन परचेज करने के लिए। ठीक है, ए ने सर्वेंट को भेजा, किसके पास, थर्ड पार्टी के पास। ठीक है, उस, फिर उसने क्रेडिट पे गुड्स बाय की सर, तो ए ने उसकी पेमेंट कर दी। सेकंड टाइम क्या हुआ, ए ने फिर सर्वेंट को भेजा, बट इस बार उसने कैश दे के भेजा कि गुड्स जाके ले आओ। सर्वेंट ने क्या किया, वो जो कैश था वो कंज्यूम कर लिया, यूज़ कर लिया और चला गया थर्ड पार्टी के पास, उससे क्रेडिट में सामान ले लिया। अब थर्ड पार्टी ने सोचा कि पहले भी उसने क्रेडिट पे लिया है तो इस बार भी वो क्रेडिट पे गुड्स लेने आया है, तो थर्ड पार्टी ने उसे गुड्स दे दी। अब जो है प्रिंसिपल है, तो ये सर्वेंट एक तरह से उसके एजेंट का काम कर रहा है, तो उस केस में थर्ड पार्टी जो है ए से अपनी मनी क्लेम कर सकती है। इसे क्या कहा जाएगा, इसे Agency बाय होल्डिंग आउट कहा जाएगा। होल्डिंग आउट मतलब जैसा हमारा जो है सर कस्टम ऑफ ट्रेड चलता है, जैसे हम बिजनेस काफ़ी देर से चलते आ रहे हैं, तो थर्ड पार्टी ये अज्यूम करती है तो इस बार की जो ट्रांजैक्शन है वो भी पिछली से रिलेटेड होगी और वो उस पर्सन को ऑथराइज मान के गुड्स देती है, तो वो वैलिड मानी जाएगी।
हाँ जी, कई बार क्या होता है कि किसी पर्सन को हम एजेंट अपॉइंट नहीं करते, पर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें उसे एजेंट अपॉइंट करना पड़ता है, उसे कहते हैं Agency बाय नेसेसिटी। ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस कैसे आ गए कि जैसे एक्स एंड कंपनी ने बाय रेल बटर जो है सेंड किया था। अब हुआ क्या, रेल की स्ट्राइक होगी, रेल आगे बढ़ नहीं सकती। अब अगर वो रेल नहीं बढ़ सकती तो बटर तो ख़राब हो जाएगा ना, ठीक है, तो ये पेरिशेबल नेचर की गुड्स है। अब इस केस में अब रेलवे वालों को पता था कि जो बटर है अगर पड़ा रहा तो बिल्कुल ही, अ, यूजलेस हो जाएगा। रेलवे वालों ने क्या किया, वहीं पे उस बटर को सेल कर दिया। अब सेल करने से जो एक्स एंड कंपनी है उसका काफ़ी नुकसान होने से बच गया। अब इस केस में हम कह सकते हैं जो रेलवे ने काम किया है वो है Agency बाय नेसेसिटी। ठीक है, अब इसके लिए जब भी अस-, अ, Agency बाय नेसेसिटी होगी, ठीक है, उसकी कुछ कंडीशंस है। कंडीशंस क्या है तभी अप्लाई होगी। ठीक है, पहली कंडीशन है कि वहाँ पे नेसेसिटी होनी ज़रूरी है। ठीक है, जैसा कि हमने केस किया यहाँ पे नेसेसिटी ज़रूरी थी। ठीक है, दूसरा, it is impossible to get instructions from the owner, भी ऑनर से हम इंस्ट्रक्शन ले ही नहीं सकते, वो बहुत दूर है या उससे कम्युनिकेशन नहीं हो पा रही। ठीक है, और तीसरा, जिस बंदे ने भी एजेंट का काम किया बोनाफाइड किया, बोनाफाइड का मतलब उसके फ़ायदे के लिए किया है, तो Agency बाय नेसेसिटी अप्लाई होगी, अदरवाइज नहीं होगी। ठीक है जी, तो यहाँ पे स-, क्लियर है। ये इम्प्लाइड Agency की आगे तीन टाइप्स हैं। Agency बाय एस्टोपल, जिसमें आप किसी थर्ड पार्टी के सामने कहते हो कि ये जो है ए मेरा एजेंट है, और थर्ड पार्टी आपसे कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है। वहाँ पे आप भी मना कर सकते थे, ए भी मना कर सकता था कि नहीं जी मैं इसका एजेंट नहीं हूँ, पर वो चुप रहा, तो बाद में वो ये नहीं कह सकता नहीं जी मैं इनका एजेंट हूँ। जब वो उन्होंने कहा कि ये मेरा एजेंट है, then he could speak. अगर नहीं बोला तो बाद में भी वो नहीं बोल सकता। होल्डिंग आउट में हमने किया कि अगर कस्टम ऑफ ट्रेड ऐसा, आपकी बिजनेस डीलिंग ऐसी है को थर्ड पार्टी उस पर्सन को एजेंट मान लेती है, एजेंट मान के कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो उस केस में प्रिंसिपल लायबल होगा। ठीक है, यहाँ पे है कि अगर बाय नेसेसिटी कोई पर्सन आपके एजेंट का काम करता है, then, अ, वो एजेंट माना जाएगा और आप उसके लिए लायबल होंगे। ठीक है, इसके बाद पॉइंट बनता है Agency बाय रेटिफिकेशन।
हाँ जी, Agency बाय रेटिफिकेशन में वैसे तो एजेंट वही काम करता है जो प्रिंसिपल उसे अथोराइज करता है, ठीक है, उसकी एक बाउंड्री होती है, विद इन बाउंड्री उसे काम करने होते हैं, ठीक है। अब अगर कोई एजेंट बियॉन्ड द, uh, पावर्स काम करता है, जो उसे पावर्स नहीं दी गई वो बियॉन्ड पावर्स काम करता है, तो क्या प्रिंसिपल उसके लिए लाइबल होगा कि नहीं होगा? प्रिंसिपल लाइबल होगा या नहीं होगा, उस केस में डिपेंड करता है प्रिंसिपल पे। वो उसको अडॉप्ट भी कर सकते हैं जो उसने काम किया है और रिजेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है जी। तो रेटिफिकेशन क्या है? नॉर्मली तो वो रिजेक्ट करेगा, बट कई केसेस में वो उसे एक्सेप्ट भी कर सकता है। तो रेटिफिकेशन का मतलब क्या है? रेटिफिकेशन का मतलब यही है approval of the previous act. जो काम ऑलरेडी, अ, मतलब कि, अ, एजेंट कर चुका है उसको अप्रूव करना, approval of a previous act, उसे हम क्या कहेंगे? रेटिफिकेशन कहेंगे, ठीक है। हाँ जी, हुआ क्या, ए ने बिना पी से पूछे पी के एजेंट का काम किया और बी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। अब यहाँ पे पी की मर्जी है, वो चाहे इसे एक्सेप्ट कर सकता है, वो चाहे तो इसे रिजेक्ट कर सकता है। अगर वो इसे एक्सेप्ट करता है it means कि उसने ए के द्वारा किए गए, अ, कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर दिया, रेटिफाई, रेटिफाई कर दिया। पॉइंट क्लियर है। अब रेटिफिकेशन तभी वैलिड होगी अगर ये सारी कंडीशंस पूरी होंगी। तो जो हम कर रहे थे कि Creation Of Agency, तो उसके मेन तीन हेडिंग्स बनते हैं, agency by express agreement, agency by implication और थर्ड बाय रेटिफिकेशन। अब जो हम पॉइंट्स करेंगे वो रेटिफिकेशन, वैलिड रेटिफिकेशन के होंगे, पर जब आपको क्रिएशन का क्वेश्चन आएगा तो आपने ये सारे पॉइंट्स साथ लिखने हैं, ठीक है। 15 मार्क्स का बड़ा क्वेश्चन आ सकता है आपको। तो पहले इसेंशियल है, act must have been done on behalf of the person ratifying, ठीक है। कोई भी पर्सन तभी उस एक्ट को रेटिफाई करेगा अगर वो एक्ट उसके बिहाफ पे किया गया है, ठीक है। अगर किसी और के बिहाफ पे किया गया है तो ये उसे रेटिफाई नहीं कर सकता। जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं कि पी ने ए को अथोराइज किया कि जाके गुड्स बाय कर लो रे at the rate of 1000 पर केजी।
ठीक है, पी गया, सॉरी एजेंट गया, एजेंट ने जाके गुड्स बाय की, उसने मतलब जैसे क्वांटिटी दी थी 1000 KG at the rate of this पर केजी, तो उसने क्या किया 2000 केजी गुड्स परचेज कर ली और किस नाम पे परचेज कर ली, अपने नाम पे परचेज कर ली। पी को कहीं भी उसने मेंशन नहीं किया। जब पी को उसने मेंशन ही नहीं किया, गुड्स उसने अपने नाम पे खरीदी हैं, तो यहाँ पे पी जो है उसे रेक्टिफाई नहीं कर सकता। कहने का मतलब ये है प्रिंसिपल उसी ट्रांजैक्शन को रेक्टिफाई करेगा जो उसके बिहाफ पे की गई है या उसके लिए की गई है। ठीक है, जहाँ पे एजेंट ने अपने नाम पे गुड्स बाय किए हैं तो वो एजेंट ही लाइबल होगा, प्रिंसिपल लाइबल नहीं होगा। सेकंड पॉइंट है the principal must be in existence at the time of the act that is to be ratified. जब वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था उस टाइम पे प्रिंसिपल का एग्जिस्टेंस में होना ज़रूरी है। अगर वो एग्जिस्टेंस में ही नहीं है तो वो कैसे रेटिफाई करेगा। अब not existence में कौन आता है, जैसे कंपनी है, अभी इनकारपोरेट नहीं हुई है, ठीक है ना, अभी कंपनी इनकारपोरेट नहीं हुई है, उससे पहले प्रमोटर कोई भी एग्रीमेंट्स करते हैं, चाहे वो ऑन बिहाफ ऑफ कंपनी करें, बट उस टाइम पे कंपनी जो एग्जिस्टेंस में नहीं है, तो जब वो कंपनी बन जाती है तो कंपनी उसे रेटिफाई नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि उस पर जब वो एग्रीमेंट किया गया तब प्रिंसिपल का एग्जिस्टेंस में होना ज़रूरी है। अगर वो एग्जिस्टेंस में नहीं है तो वो रेटिफाई भी नहीं करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम कहें तो कौन लाइबल होगा? प्रमोटर्स लाइबल होंगे, क्योंकि जो भी कॉन्ट्रैक्ट किया वो उन्होंने खुद किया, किसी के बिहाफ पे नहीं किया। अगर हम माने कि उन्होंने कंपनी के बिहाफ पे किया, कंपनी एग्जिस्टेंस में नहीं है, तो it means कि उन्होंने जो भी कॉन्ट्रैक्ट किया खुद किया, इसके लिए कंपनी लाइबल नहीं होगी। हाँ जी, नेक्स्ट है कि जो रेटिफाई कर रहा है वो कंपिटेंट का होना चाहिए। ठीक है, अगर आप किसी माइनर के बिहाफ पे कोई एक्ट करते हो तो वहाँ पे माइनर जो है not competent to ratify the contract है, तो उस केस में वो वैलिड रेटिफिकेशन नहीं होगी। ठीक है जी, तो वैलिड रेटिफिकेशन के लिए क्या ज़रूरी है? रेटिफायर जो है कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। Transaction must have been subsisting at the time when it is ratified. जिस टाइम पे रेटिफाई किया गया पहले उस टाइम पे ट्रांजैक्शन का होना ज़रूरी है। पहले हमने कहा कि प्रिंसिपल का होना ज़रूरी है जब ट्रांजैक्शन अक्कर हुई है, ठीक है ना, तो प्रिंसिपल होगा तभी वो रेटिफाई करेगा। अब हम कह रहे हैं कि जब रेटिफिकेशन हो रही है उस टाइम पे उस ट्रांजैक्शन का एग्जिस्ट होना ज़रूरी है। अगर ट्रांजैक्शन ही नहीं होगी तो आप रेक्टिफाई किसे कर रहे हो? पॉइंट ये है कि जब ट्रांजैक्शन ही नहीं है तो रेक्टिफिकेशन किस चीज़ की हो रही है? तो रेक्टिफिकेशन तभी होगी अगर ट्रांजैक्शन इन एग्जिस्टेंस है। ठीक है, ए ने पी के बिहाफ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है, किसके साथ किया? बी के साथ किया। अभी पी को जब पता चलता है कि मेरे बिहाफ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है या ट्रांजैक्शन हुई है, पी अभी सोच ही रहा है कि उसको मैं रेक्टिफाई करूं, इन बिटवीन इन दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ दिया, रिसाइंड कर दिया। अब यहाँ पे क्या पी रेक्टिफाई करेगा? नहीं, वो इसे रेक्टिफाई नहीं करेगा क्योंकि ट्रांजैक्शन कैंसिल हो चुकी है, ट्रांजैक्शन एग्जिस्टेंस में नहीं है। तो ट्रांजैक्शन का एग्जिस्टेंस में होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, अब रेक्टिफिकेशन तभी वैलिड होगी अगर प्रिंसिपल ने अपनी जो रेक्टिफिकेशन दी है वो अनकंडीशनल दी है, मींस उस पर कोई कंडीशन नहीं रखी। अगर वो कंडीशन ही रख दी तो वो वैलिड, अ, रेक्टिफिकेशन नहीं होगी। Conditional ratification is not a valid ratification, it is not a valid ratification. Point clear है? तो कंडीशनल नहीं होनी चाहिए। रेक्टिफिकेशन एक्सप्रेस भी हो सकती है और इम्प्लाइड भी हो सकती है। एक्सप्रेस मतलब बोल के या लिख के हो सकती है, इम्प्लाइड जो है बिहेवियर से पता चलती है। ठीक है, बोल के लिख के तो हम पहले कर ही चुके हैं। जैसे ए एजेंट है, उसने पी के बिहाफ पे गुड्स बाय किए हैं, ठीक है, उसने पी को बता दिया। अब पी ने ए को बताए बिना आगे सी को गुड्स सेल कर दी। जब उसने गुड्स सेल कर दी, it means उसने जो गुड्स बाय की हैं उनको एक्सेप्ट कर लिया, it means उनको क्या कर दिया, रेक्टिफाई कर दिया। बट ये जो रेक्टिफिकेशन है इसे हम इम्प्लाइड रेक्टिफिकेशन कहेंगे। ठीक है, पॉइंट समझ आ गया। अगर पी ए को इन्फॉर्म करता है, ठीक है मैं रेक्टिफाई करता हूँ, मैं खरीदने को तैयार हूँ, वो एक्सप्रेस होगी। जब उसने आगे गुड्स सेल कर दी, ये इम्प्लाइड होगी। Point clear. तो रेक्टिफिकेशन क्या हो सकती है, एक्सप्रेस भी हो सकती है और इम्प्लाइड भी हो सकती है। जो रेक्टिफिकेशन करनी है उसमें मतलब कि सारे मटेरियल फैक्ट्स की नॉलेज होनी चाहिए। मटेरियल फैक्ट्स की नॉलेज कैसे है? यहाँ पे ए मैं एजेंट के लिए वर्ड यूज कर रही हूँ। ए ने क्या किया, पी के बिहाफ पे गुड्स खरीदी हैं, ठीक है, अब गुड्स खरीदी हैं, पी से कहता मैंने तो जी आपके बिहाफ पे गुड्स खरीद ली। अब जब खरीद ली, पी सोचने लगा कि चलो मैं इसको रेक्टिफाई करता हूँ, ठीक है, उसने रेक्टिफाई भी कर दिया। बाद में पता चला कि वो जो ए ने गुड्स बाय की थी वो उसने एक्चुअली बाय नहीं की थी, वो उसकी अपनी गुड्स थी और वो हायर रेट पे पी को सेल कर रहा था। ठीक है, उसने क्या किया, मटेरियल फैक्ट कि ये चीज़ मेरी अपनी है और ज़्यादा रेट पे है, दोनों मटेरियल फैक्ट उसने पी से क्या रखे, छिपा के रखे। तो अगर पी ने रेक्टिफिकेशन कर भी दी है विदाउट नोइंग मटेरियल फैक्ट, तो वो रेक्टिफिकेशन वैलिड नहीं होगी। समझ के, इसके लिए पी लाइबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पी को इन्फॉर्म नहीं किया गया। ठीक है, जब भी रेटिफिकेशन करनी है तो होल ट्रांजैक्शन की करनी है, कभी भी रेटिफिकेशन पार्ट्स की नहीं होगी, या तो रेटिफिकेशन होगी या नहीं होगी। ये नहीं है कि आप हाफ की रेटिफिकेशन कर रहे हो। ठीक है, ए ने पी के बिहाफ पे 500 केजी गुड्स खरीदी हैं, तो जो पी है या तो 500 की रेटिफिकेशन करेगा या नहीं करेगा। ये नहीं कि वो 200 की रेटिफिकेशन कर रहा है, तो वो वैलिड रेटिफिकेशन नहीं है। Ratification may must be made within a reasonable time. जो आपने कॉन्ट्रैक्ट को रेटिफाई करना है with in a reasonable time करना है। ये नहीं कि टाइम ख़त्म हो गया, छः महीने हो गए, बारह महीने हो गए, ठीक है, बारह महीने बाद आप कह रहे हो ठीक है जी मैं ये कॉन्ट्रैक्ट रेटिफाई करता हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो रेटिफिकेशन करनी है that must be within a reasonable time. अगर आप रीजनेबल टाइम में नहीं करते तो वो वैलिड रेटिफिकेशन नहीं होगी। अब जो रेटिफिकेशन हमने कहा कि रीजनेबल टाइम में होनी चाहिए, रीजनेबल टाइम के बाद नहीं होनी चाहिए, तो उसी तरह से जो हमने रेटिफिकेशन करनी है वो एक्ट जिसकी रेटिफिकेशन करनी है वो एक्ट इलीगल नहीं होना चाहिए, इलीगल नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए? लीगल एक्ट होना चाहिए। लीगल होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी। हाँ जी, रेटिफिकेशन मस्ट बी कम्युनिकेटेड। ये नहीं कि एजेंट ने काम किया, प्रिंसिपल ने उसे रेक्टिफाई कर दिया, रेक्टिफाई करके ड्रॉर में लेटर रख दी, नहीं, रेक्टिफाई किया तो उसको आपने कम्युनिकेट भी करना है। जब तक वो कम्युनिकेट नहीं होगा तब तक वो वैलिड नहीं माना जाएगा। यही चीज़ हमने ऑफ़र में की थी कि ऑफ़र तभी वैलिड होगी, एक्सेप्टेंस तभी वैलिड होगी अगर वो कम्युनिकेट होगी। उसी तरह से रेक्टिफिकेशन भी कम्युनिकेट होनी ज़रूरी है। Ratification must not injure a third person.
जैसे यहाँ पे एजेंट ने कोई ऐसा काम किया है on behalf of the P जिससे बी को लॉस हो रही है, बी को नुकसान हो रहा है, ठीक है। अब ए के काम की वजह से अगर बी को नुकसान हो रहा है तो पी उसे रेक्टिफाई नहीं करेगा, मतलब रेक्टिफिकेशन ऐसी नहीं हो जिससे किसी थर्ड पर्सन को नुकसान हो, ठीक है। तो इसके लिए वैलिड रेटिफिकेशन के लिए ज़रूरी है किसी भी पार्टी को कोई लॉस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। Then ratification relate back to the date of act of agent. जो भी रेटिफिकेशन की जाएगी वो बैक डेट, बैक डेट से मानी जाएगी। बैक डेट मतलब जिस डेट को ट्रांजैक्शन एक्चुअली हुई है, ठीक है। कैसे, जैसे ए है, ए ने पी के बिहाफ पे कोई ट्रांजैक्शन की है बी के साथ, ठीक है। अब ट्रांजैक्शन की ए ने पी को इन्फॉर्म किया, अभी पी जो है रेटिफिकेशन कर रहा है। रेटिफिकेशन करने से पहले जैसे वो रेटिफिकेशन की लेटर पोस्ट कर रहा है तो इसने अपनी रिवोक की लेटर, अ, पोस्ट कर दी, तो इसकी जो रिवोक है वो वैलिड नहीं मानी जाएगी, उल्टा जो रेटिफिकेशन है वो बैक डेट से मानी जाएगी। जैसे 1 जनवरी को ट्रांजैक्शन हुई है, इसने फिफ्थ जनवरी को रेटिफाई किया है और फोर्थ को अगर ये रिवोक की लेटर डालता है, इवन देन ये रेटिफिकेशन वैलिड मानी जाएगी। कब से मानी जाएगी? फर्स्ट जनवरी से वैलिड मानी जाएगी, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक था Creation Of Agency, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, विद एग्जांपल्स आपने एक्सप्लेन करना है, ठीक है। वीडियो को लाइक करना है, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और ठीक है जी, थैंक यू।